एग्ज़ाम पास आ गया, सीबीएसई ने सैंपल पेपर भी लॉन्च कर दिया, पर हमारी प्रिपरेशन तो निल है। अब क्या करें? काहे घबराए, काहे घबराए, PickupMaths के शॉर्ट ट्रिक आजमाए। स्टूडेंट्स, इस वीडियो में मैं आपको पाँच short tricks and one bonus trick कहीं पे भी वीडियो में शेयर करने वाली हूँ, जिसको देख करके आप questions with in second solve कर सकेंगे और यकीन मानिए साल भर पढ़ने वाले बच्चों से आप आगे निकल जाएंगे, विद इन सेकंड आप क्वेश्चन सॉल्व कर पाएंगे। ट्रिक नंबर वन, स्टूडेंट्स, यहाँ पे हमें एक A B line segment given है। ए के कोऑर्डिनेट फाइव और माइनस टू है, बी के कोऑर्डिनेट नाइन और सिक्स है। पी एक पॉइंट है जिसका कोऑर्डिनेट एट एंड फोर है। पी ए बी को डिवाइड कर रहा है और हमें ये फाइंड आउट करना है कि पी ए बी को किस रेशियो में डिवाइड कर रहा है। अगर आप इसको कन्वेक्शनल मेथड से करेंगे तो आप क्या करेंगे, के इज टू वन लेंगे, k into nine plus one into five divide by k plus one करेंगे। सिमिलरली आप वाई कोऑर्डिनेट के साथ भी करेंगे और फिर कंपेयर करेंगे एट और फोर के साथ, तब जाके आपको के का रेशियो मिलेगा। That means ये थोड़ा लेंदी प्रोसेस होगा। अब हम इसको शॉर्ट ट्रिक से सॉल्व करते हैं। ए के कोऑर्डिनेट को हम मान लेते हैं एक्स वन और वाई वन, पी के कोऑर्डिनेट को हम मान लेते हैं एक्स और वाई, बी के कोऑर्डिनेट को हम मान लेते हैं x two and y two. हमें क्या करना है, x one minus x ratio x minus x two, या आप सेम चीज वाई कोऑर्डिनेट के साथ भी कर सकते हैं, y one minus y ratio y minus y two. X one minus x that means five minus eight ratio x minus x two that means eight minus nine. Five minus eight is minus three, eight minus nine is minus one, that means ratio is three is to one. P जो है ए बी को three is to one ratio में डिवाइड कर रहा है। Option B is the correct answer. चाहे तो आप वाई से चेक कर लीजिए, y one minus y that means minus two minus four, y minus y two that means four minus six, minus two minus four is minus six, four minus two is four minus six is minus two. अब रेशियो में इसे सिंप्लीफाई करेंगे तो क्या आ जाएगा हमारा थ्री is to one. तो यहाँ पे भी हमें रेशियो सेम मिल रहा है, three is to one is given in the B option, so B is the correct answer. Now students, अब हम सेकंड एग्जांपल देखते हैं। ए का कोऑर्डिनेट थ्री और फाइव है, बी का कोऑर्डिनेट माइनस थ्री और माइनस टू है, पी का coordinate three by five and eleven by five है। हमें फाइंड आउट करना है कि पी ए बी को किस रेशियो में डिवाइड कर रहा है। फटाफट करते हैं। X one minus x that means three minus three by five ratio x minus x two that means three by five minus of minus three that means plus three. यहाँ से एलसीएम करेंगे तो क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स, fifteen minus three by five आ जाएगा, और यहाँ एलसीएम कर देंगे तो क्या हो जाएगा, three plus fifteen by five, fifteen minus three is twelve, तो twelve by five is to eighteen by five.
That means twelve is to eighteen. Twelve is to eighteen इसको सिंप्लीफाई कर दीजिए तो क्या हो जाएगा, two is to three. Two is to three is given in the C option, so C is the correct answer. अब इसको वाई के साथ भी चेक कर लेते हैं एक बार। Y one minus y, that means five minus eleven by five, ratio y minus y two, eleven by five minus of minus two यानी कि प्लस टू। एलसीएम करते हैं तो क्या हो जाएगा, twenty five minus eleven by five और यहाँ पे हो जाएगा eleven plus ten by five. Twenty five minus eleven that means fourteen by five, eleven plus ten is twenty one by five. ये हो जाएगा fourteen is to twenty one और इसे हम सिंप्लीफाई कर देंगे तो क्या हो जाएगा टू is to three. तो देखिए सेम रेशियो मिल रहा है two is to three, so option C two is to three is the correct answer. Now students, this question is homework for you. Options is also given, you have to solve it by yourself and write the answer in the comment box. Now have a look in this question. यहाँ पे ए बी एक लाइन सेगमेंट है, ए का कोऑर्डिनेट वन और थ्री है, बी का कोऑर्डिनेट टू और सेवन है। ए बी लाइन सेगमेंट को एक line three x plus y minus nine equals to zero divide कर रहा है। ये लाइन ए बी को किस रेशियो में डिवाइड कर रहा है, हमें ये फाइंड करना है। तो स्टूडेंट्स देखिए यहाँ पे लाइन का इक्वेशन गिवन है, हमेशा ध्यान दीजिएगा जो लाइन का इक्वेशन है वो हमेशा a x plus b y plus c equals to zero इस फॉर्मेट में होना चाहिए। अगर मान लीजिए नाइन राइट हैंड साइड में है तो आपको उसको लेफ्ट हैंड साइड में लाना होगा। यहाँ पे ऑलरेडी लेफ्ट हैंड साइड में तो हमें आपको चेंज नहीं करना है। इस इक्वेशन को मैं एज it is लिख देती हूँ, three x plus y minus nine equals to zero. अब मुझे क्या करना है, देखिए ए का कोऑर्डिनेट है वन और थ्री, इस वन और थ्री को मैं इस इक्वेशन में पुट करूँगी तो क्या हो जाएगा, थ्री एक्स यानी three into one plus y, y यहाँ पे थ्री है तो प्लस थ्री माइनस नाइन। अब नीचे डिनोमिनेटर लेना है, डिनोमिनेटर में मैं क्या करूँगी, बी के कोऑर्डिनेट यानी टू और सेवन को इस इक्वेशन में पुट करूँगी। That means three multiplies x यानी कि three multiplies two plus y, y यहाँ पे सेवन है तो plus seven minus nine. Three into one is three, three plus three is six, six minus nine is minus three. Denominator में देखिए three into two is six, six plus seven is thirteen, thirteen minus nine is four. अब हमारा आंसर आया है माइनस थ्री बाई फोर। याद रखिएगा जो भी आंसर आएगा हमें उसका नेगेटिव साइन लेना है। तो यहाँ पे minus three by four answer आया है स्टूडेंट्स, हमको इसका नेगेटिव करना है तो that means minus of minus three by four हो जाएगा थ्री बाई फोर। तो रिक्वायर्ड रेशियो हो जाएगा three is to four. That means ये जो लाइन है ए बी को three is to four ratio में डिवाइड कर रहा है। Three is to four is given in the option A, so A is the correct answer.
Now in this example A का कोऑर्डिनेट माइनस वन एंड वन है, बी का कोऑर्डिनेट फाइव और सेवन है। ए बी लाइन सेगमेंट को line x plus y is equals to four divide कर रहा है और रेशियो हमें फाइंड करना है कि किस रेशियो में डिवाइड करना है। तो देखिए x plus y is equals to four है, पहले हमें a x plus b y plus c is equals to zero वाले फॉर्मेट में से चेंज करना है। That means फोर को हमें लेफ्ट हैंड साइड में लाना पड़ेगा, तो इक्वेशन बन जाएगा x plus y minus four equals to zero. अब हम क्या करेंगे, पहले ए का कोऑर्डिनेट इसमें पुट करेंगे माइनस वन और वन, तो ये इक्वेशन ऐसे बनेगा, माइनस वन एक्स की जगह आ जाएगा तो minus one plus y that means plus one minus four, और फिर डिनोमिनेटर में हम करेंगे फाइव और सेवन को पुट इसी लाइन में, तो five plus seven minus four, minus one और प्लस वन कैंसिल हो जाएगा तो सिर्फ बच जाएगा माइनस फोर न्यूमरेटर में, five plus seven is twelve, twelve minus four is eight, तो यहाँ पे हमें मिल रहा है माइनस वन बाई टू। अब हमें क्या करना है, don't forget to change the sign. तो यहाँ पे हमको क्या करना है, माइनस वन बाई टू का हमें नेगेटिव लेना है, that means हमारा रेशियो आ जाएगा one by two, that means one is to two. तो ये ए बी को one is to two ratio में डिवाइड कर रहा है, one is to two is given in the option D, so D is the correct answer. Now students इस क्वेश्चन को देखिए, ये क्वेश्चन एडुकार्ट बुक में गिवन है। यहाँ पे ए का कोऑर्डिनेट टू और थ्री है, बी का कोऑर्डिनेट फोर और माइनस एट है। ए बी लाइन सेगमेंट को एक्स एक्सिस डिवाइड कर रहा है। स्टूडेंट्स एक्स एक्सिस डिवाइड कर रहा है, that means y equals to zero होगा। ये हमारा लाइन का इक्वेशन मिल गया। अब y equals to zero that means x का कोई काम ही नहीं है। हमको क्या करना है, ए का ऑर्डिनेट क्या है यहाँ पे थ्री, उसे न्यूमरेटर में रख लेते हैं, एंड बी का ऑर्डिनेट है माइनस एट, हम इसे डिनोमिनेटर में रख लेते हैं। That means three by minus eight, इसे हम लिख सकते हैं माइनस थ्री बाई एट। और हमको क्या करना है, फाइनली साइन चेंज करना है, नेगेटिव लिखना है, तो minus of minus three by eight, that means three by eight, ये कह सकते हैं कि ratio will be three is to eight. ये ए बी को एक्स लाइन जो है three is to eight ratio में डिवाइड कर रहा है। Three is to eight is given in the option A, so A is the correct answer. Now this practice question is for you. A का कोऑर्डिनेट माइनस वन और थ्री है, बी का कोऑर्डिनेट नाइन और एट है। लाइन का equation x minus y plus two equals to zero given है। आपको फाइंड आउट करना है लाइन ए बी को किस रेशियो में डिवाइड करना है। Option is also given, write the answer in the comment box. Now see this question. यहाँ पे स्टूडेंट्स ए बी एक लाइन सेगमेंट है, ए का कोऑर्डिनेट वन और टू है, बी का कोऑर्डिनेट फोर और एट है। ए बी को एक लाइन डिवाइड कर रहा है, लाइन में दो पॉइंट्स हैं, दो पॉइंट्स के कोऑर्डिनेट गिवन है सिक्स और एट, माइनस थ्री और माइनस टू। हमें ये फाइंड करना है कि ये लाइन ए बी को किस रेशियो में डिवाइड करना है। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे कोऑर्डिनेट गिवन है, सबसे पहला स्टेप हमारा क्या होगा, इस लाइन का इक्वेशन फॉर्म करेंगे। इक्वेशन फॉर्म करने के बाद हम रेशियो निकाल पाएंगे। तो इक्वेशन फॉर्म कैसे करेंगे, उसके लिए फॉर्मूला है y minus y one is equals to m multiplies x minus x one.
सिक्स और एट को स्टूडेंट्स मैं मान लेती हूँ x one comma y one और माइनस थ्री माइनस टू को मान लेती हूँ x two comma y two. अब यहाँ पे m है स्टूडेंट्स, m क्या होता है? M होता है y two minus y one divide by x two minus x one. Y two minus y one that means minus two minus eight, x two minus x one that means minus three minus six, minus two minus eight is minus ten, minus three minus six is minus nine, minus ten by minus nine that means ten by nine. तो m का वैल्यू टेन बाई नाइन मिल गया, यहाँ पुट कर लेते हैं टेन बाई नाइन। अब y minus y one, y one is eight, तो y minus eight is equals to ten by nine multiplies x minus x one, x one is six, तो यहाँ पे हो जाएगा माइनस सिक्स। अब स्टूडेंट्स नाइन से इसे मल्टीप्लाई कर दीजिए, nine multiplies y minus eight is equals to ten multiplies x minus six. यहाँ हो जाएगा nine multiply y is nine y, nine multiply minus eight is minus seventy two, ten multiply x is ten x, ten multiply minus six is minus sixty. अब nine y minus seventy two को हम राइट हैंड साइड में शिफ्ट करेंगे तो स्टूडेंट्स टेन एक्स तो एज it is रहेगा, nine y right hand side में जाके माइनस नाइन वाई हो जाएगा, वैसे ही minus seventy two plus seventy two हो जाएगा, plus seventy two minus sixty is plus twelve, it is equals to zero. That means ten x minus nine y plus twelve equals to zero, इस वाले लाइन का हमें इक्वेशन मिल गया। यहाँ पे इक्वेशन मैं साइड में लिख लेती हूँ, ten x minus nine y plus twelve equals to zero. अब क्या करना है स्टूडेंट्स, हमें ए का कोऑर्डिनेट और बी का कोऑर्डिनेट पुट करना है। तो पहले हम ए का कोऑर्डिनेट वन और टू है इसमें पुट करते हैं। टेन एक्स मतलब टेन मल्टीप्लाई वन, तो ten minus nine y minus minus nine multiply two, minus nine multiply two is minus eighteen plus twelve. अब डिनोमिनेटर में क्या करना है, बी का कोऑर्डिनेट that means four और एट को पुट करना है। तो students ten multiply four is forty minus nine multiply eight is minus seventy two plus twelve. Now देखिए ten minus eighteen is minus eight, minus eight plus twelve is four, forty minus seventy two is minus thirty two, minus thirty two plus twelve is minus twenty. That means ये हो जाएगा वन बाई माइनस फाइव, या इसे हम लिख सकते हैं माइनस वन बाई फाइव। लेकिन स्टूडेंट्स रेशियो में हमें क्या करना था, हमें साइन भी चेंज करना होता है, तो हम क्या करेंगे minus of minus one by five, that means ratio is one by five, इसे हम लिख सकते हैं वन is to five. तो ये लाइन ए बी को one is to five ratio में डिवाइड कर रहा है। One is to five is given in the option D, so D is the correct answer.
Now time for the bonus trick. Bonus trick जो है वो डिस्टेंस फॉर्मूला पे बेस्ड है। डिस्टेंस फॉर्मूला आपको पता है it is equals to root over x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। अब स्टूडेंट्स पहला कंफ्यूजन स्टूडेंट्स को ये होता है कि एक्स वन वाई वन इसे ले या इसे ले, कोई फर्क नहीं कर पड़ता, आप एक्स वन वाई वन इसे लीजिए या इसे लीजिए, एक्स टू वाई टू किसी को भी ले लीजिए। अल्टीमेटली आपको क्या करना है, माइनस करके स्क्वायर करना है और स्क्वायर करने पे जो आंसर आएगा वो सेम ही आएगा, इसलिए ऑर्डर इंटरचेंज करेंगे तो आपको कोई भी आंसर में डिफरेंस नहीं आने वाला है। पहला कन्फ्यूजन को हम क्लियर करते हैं, फिर सेकंड कन्फ्यूजन में आपको बताऊंगी। तो पहले देखिए, अगर मैं इसे एक्स टू मानती हूँ तो क्या हो जाएगा, वन माइनस फाइव का स्क्वायर और y two minus y one that means minus one minus two का square. Now one minus five is minus four, तो माइनस फोर का स्क्वायर और minus one minus two that means minus three का स्क्वायर। अब फोर माइनस फोर का स्क्वायर हो जाएगा सिक्सटीन और माइनस थ्री का स्क्वायर हो जाएगा नाइन, तो ये हो जाएगा root over twenty five which is equals to five. अब चलिए अब पोजीशन इंटरचेंज करके देख लेते हैं। मैंने पहले किया था वन माइनस फाइव, अब मैं करती हूँ फाइव माइनस वन, तो ये हो जाएगा फाइव माइनस वन का square plus two minus of minus one that means two plus one का स्क्वायर। तो five minus one is four, four का square, two plus one is three, तो थ्री का स्क्वायर, फोर का स्क्वायर हो गया सिक्सटीन, थ्री का स्क्वायर हो गया nine, sixteen plus nine is twenty five. अब रूट ओवर ट्वेंटी फाइव करेंगे तो आंसर आ जाएगा फाइव। तो देखिए आंसर सेम आया, आंसर में कोई डिफरेंस नहीं है, आंसर आपका सेम आ रहा है। D option is the correct answer. अब सेकंड कंफ्यूजन क्या होता है स्टूडेंट्स, समटाइम सपोज कर लीजिए आपको माइनस वन माइनस टू करने में प्रॉब्लम आ रहा है, आपने वन माइनस फाइव तो इजीली कर लिया, माइनस वन माइनस टू करने में प्रॉब्लम आ रहा है। आप कुछ नहीं, आप यहाँ से इसको भी कर सकते हैं, two minus of minus one भी लिख सकते हैं इसे, two minus of minus one that means plus one आ जाएगा, तो ये हो जाएगा प्लस थ्री, प्लस थ्री का square nine, twenty five root five. That means students position interchange कहीं पे भी करिए आंसर आपका सेम आएगा in the distance formula only. Okay, अब आपको क्या करना है, मैंने एक क्वेश्चन दिया है उसको ट्राई कीजिए, एग्जाम्पल को दोनों तरीके से सॉल्व करके देखिए क्या आपका आंसर सेम आ रहा है या नहीं आ रहा है। Now the next trick. Students next trick में हमें एक पैरेललोग्राम गिवन है, पैरेललोग्राम में थ्री कॉन्जिक्यूटिव वर्टेक्स गिवन है और हमें फोर्थ वर्टेक्स को फाइंड आउट करना है। यहाँ पे मस्ट ये है कि जो वर्टेक्स गिवन है वो कॉन्जिक्यूटिव होना जरूरी है, कॉन्जिक्यूटिव मतलब लाइन से लगातार होना चाहिए, तब जाके हम फोर्थ वर्टेक्स को फाइंड आउट कर सकते हैं। That means हमें एक्स और वाई को फाइंड आउट करना है। तो सिंपल सा है स्टूडेंट्स, यहाँ पे क्या करना है, अपोजिट वाले वर्टेक्स को प्लस कर लीजिए। एक्स एक्स में देखिए यहाँ पे वन और फाइव है, इन दोनों को प्लस कर लीजिए और इन दोनों वर्टेक्स के बीच वाला वर्टेक्स यहाँ पे जो है उसे माइनस करना है, that means minus four करना है। One plus five is six, six minus four is two, तो एक्स आ गया टू। सिमिलरली हम वाई के लिए करेंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, टू प्लस सेवन, और माइनस ये वाला सिक्स, तो two plus seven is nine, nine minus six is three. तो एक्स और वाई आ गया टू और थ्री, तो डी का कोऑर्डिनेट हो गया टू और थ्री। टू और three is given in the option A, so A is the correct answer. Now see the next question. ये question standard mathematics sample paper का क्वेश्चन नंबर 29 है। इसमें ए का कोऑर्डिनेट वन और टू गिवन है, बी का कोऑर्डिनेट फोर और वाई गिवन है, सी का कोऑर्डिनेट एक्स और सिक्स गिवन है, डी का कोऑर्डिनेट थ्री और फाइव गिवन है। हमें एक्स और वाई को फाइंड आउट करना है। तो स्टूडेंट्स एक्स को कैसे फाइंड आउट करेंगे, देखिए एक्स यहाँ पे है तो हम क्या करेंगे, इन दो को प्लस करेंगे फिर इसको माइनस करेंगे। That means four plus three minus one, तो four plus three seven, seven minus one is six. अब y को फाइंड आउट करने के लिए क्या करेंगे, y को फाइंड आउट करने के लिए हम इन दोनों को प्लस करेंगे और फिर इसको माइनस करेंगे। तो two plus six minus five, तो two plus six is eight, eight minus five is three. तो x और y आ गया सिक्स और three, six and three is given in the option A. Now see this question. यहाँ पे हमें A, B, C और D के कोऑर्डिनेट गिवन है। आपको क्या करना है, इसका P का वैल्यू फाइंड आउट करना है कि P का वैल्यू क्या होगा। आपको ऑप्शंस गिवन है। This is homework question, that means practice question for you. आप इसको सॉल्व कीजिए और कमेंट में इसे लिख के बताइए कि आपका आंसर क्या है। Now let's move to the next trick. This trick is area related trick. Students, अगर आपको कोई फिगर गिवन है, वो चाहे ट्रायंगल हो चाहे वो क्वाड्रिलेटरल हो, उसके अगर वर्टिसेस आपको गिवन है, by using this trick you will be able to find out the area of given figure within few seconds. I know this year area वाला पोर्शन डिलीटेड पोर्शन है, बट स्टूडेंट्स कुछ क्वेश्चन जैसे कि कोलिनियर पॉइंट्स के क्वेश्चन भी इस ट्रिक के थ्रू सॉल्व किए जा सकते हैं, तो इस ट्रिक को भी आप देख लीजिए। तो स्टूडेंट्स एरिया का फॉर्मूला यहाँ पे हो जाएगा right cross minus left cross by two. अब राइट क्रॉस और लेफ्ट क्रॉस क्या है, तो स्टूडेंट्स क्या करना है, आपको वर्टिसेस को नोट डाउन कर लेना है इस तरीके से। अब आपने जिस वर्टिस से शुरू किया था उसे रिपीट कर दीजिए। अगर आप माइनस फोर और थ्री से शुरू करते हैं तो आपको क्या करना है, at last minus four by three, four और थ्री को फिर से लिखना होगा। अब क्या करना है स्टूडेंट्स, राइट क्रॉस करना है। That means we have to multiply two multiply three, minus four multiply nine and seven multiply one करना होगा। तो यहाँ पे हो जाएगा two multiply three is six, minus four multiply nine is minus thirty six, seven multiply one is seven. Now we have to do the left cross, that means we have to multiply by left side. तो हमको अब इस तरीके से मल्टीप्लाई करना है। One multiply minus four is minus four, three multiply seven is twenty one, nine multiply two is eighteen, divided by two.
Now 6 minus 36 is minus 30, minus 30 plus 7 is minus 23, minus, minus 4 plus 21 is 17, 17 plus 18 is 35, divided by 2. It will be equals to minus 23 minus 35 by 2, which will be equals to minus 58 by 2, और इसको हम सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा माइनस 29। तो स्टूडेंट्स एरिया आ गया है माइनस 29, लेकिन एरिया नेगेटिव नहीं हो सकता, तो हम लिखेंगे area is equals to 29 square units, और 29 square unit is given in the option D, so D is the correct answer. Now students see this question. यहाँ पे तीन पॉइंट्स हैं और तीनों पॉइंट्स के हमें वर्टिसेस गिवन है। ये पॉइंट्स कोलिनियर पॉइंट्स हैं। कोलिनियर पॉइंट्स वो होते हैं which lie on the line. तो स्टूडेंट्स ए बी सी यहाँ मैंने तीन पॉइंट्स ले लिए हैं जिसके वर्टिसेस गिवन हैं, they are collinear points, और हमें टी को निकालना है, टी का वैल्यू क्या होगा। तो स्टूडेंट्स सिंपल सी बात है, क्योंकि कोलिनियर पॉइंट्स है तो ट्रायंगल फॉर्म नहीं हो रहा, और ट्रायंगल फॉर्म नहीं हो रहा that means area of triangle will be equals to 0। तो हम यहाँ क्या करेंगे, area is equals to right cross minus left cross by 2 will be equals to 0। That means 2 यहाँ से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो हम लिख सकते हैं right cross minus left cross is equals to 0। अब हम राइट क्रॉस के लिए पहले यहाँ क्या करते हैं, कोऑर्डिनेट्स को यानी कि वर्टिसेस को हम यहाँ नोट डाउन कर लेते हैं। मैंने टी और टू टी से स्टार्ट किया है तो टी और टू टी को मुझे यहाँ फिर से लिखना होगा। अब मैं राइट मल्टीप्लाई करती हूँ, t multiply 6 is six t, minus two multiply 1 is minus two, three multiply two t is plus six T. अब लेफ्ट क्रॉस करना है स्टूडेंट्स, लेफ्ट क्रॉस के लिए हम लेफ्ट मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या करना होगा, two t multiply minus two, that means minus four t, six multiply three is eighteen, one multiply t is t, it will be equals to 0. Now 60 plus 60 is equals to 12t minus 2 minus minus 4t plus t, that means minus 3t plus 18 is equals to 0. 12t minus of minus t, that means plus 3t हो जाएगा, minus 2 और minus of plus 18 is minus 18 is equals to 0. 12t plus 3t is 15t, minus 2 minus 18 is minus 20 is equals to 0. That means 15t will be equals to 20 and t equals to 20 by 15, which is equals to 4 by 3. So t is equals to 4 by 3 and the 4 by 3 is given in the option B. So B is the correct answer.
Now have a look in this question. Here three collinear points are given, also their coordinates are given. You have to find out value of A. A का value क्या आएगा? Students, आपको option भी given है. Try to solve this question by yourself. That means this question is practice question or homework question for you. Don't forget to write the answer in the comment box. Hope you enjoyed the tricks. Thank you for watching.